Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. तो आइए डिस्कस कर रहे हैं शॉर्ट ट्रिक इंटीग्रेशन पर बेस्ड एक शॉर्ट ट्रिक डिस्कस करेंगे। चलिए तो देखिए इसके लिए जो फॉर्मेट आपके पास लगने वाला है इस शॉर्ट ट्रिक के लिए नोट कर लीजिए। ये शॉर्ट ट्रिक रहेगी d x upon under root minus of a x square plus b x plus c. Okay, मतलब आपने इस तरीके के क्वेश्चन देखे होंगे जिसका पहला टर्म क्या हुआ करता है, निगेटिव हुआ करता है, फिर उस माइनस को आप बाहर लाते हैं। ओके, और फाइनली जा करके ये जो कन्वर्ट हुआ करता है वो किसमें कन्वर्ट हुआ करता है, d x upon under root a square minus x square की फॉर्मेट में ये कन्वर्ट होता है। तो बिना कुछ सॉल्व करे आपको डायरेक्ट इसका हम आंसर दिलाएँगे। तो देखिए सबसे पहले ये शॉर्ट ट्रिक एप्लीकेबल कहाँ होगी, ये शॉर्ट ट्रिक वहाँ पे एप्लीकेबल होगी इस सीरीज में जहाँ पर d ग्रेटर देन जीरो होगा। ओके, तो सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा, d, और d ग्रेटर देन अगर जीरो है इस तरीके की शॉर्ट ट्रिक में तो आपके पास आंसर क्या आएगा, नोट कर लीजिए इसका आंसर। इसका आंसर जो आएगा वो आएगा आंसर इक्वल्स टू क्या रहेगा इसका आंसर, वन अपॉन ए। देखिए ए मतलब जो है पॉजिटिव रहेगा। ओके, ए क्या रहेगा यहाँ पे पॉजिटिव रहेगा, मैं लिख भी देता हूँ कि ए ग्रेटर देन जीरो। ओके, तभी तो आपने इसको माइनस ए करके लिखा है ना, यस, ये देखिए तो ए क्या रहेगा, ग्रेटर देन जीरो रहेगा, तो one upon a sine inverse, okay, sine inverse minus का एफ डैश एक्स, माइनस का f dash x, excuse me, okay, क्या रहेगी ट्रिक देखिए, one upon a sine inverse minus का f dash x, okay, upon में अंडर रूट डी, माइनस का एफ डैश एक्स अपॉन में क्या, अंडर रूट डी, यस। तो ये शॉर्ट ट्रिक है, इससे आपका पूरा का पूरा आंसर दौड़ करके आ जाएगा। Okay, one upon a sine inverse minus का f dash x upon under root d. आइए इस शॉर्ट ट्रिक को यूज करने के लिए इसके कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है, इसके हम कुछ क्वेश्चन करने वाले हैं। तो अच्छा एफ एक्स आप सोच रहे होंगे f x f dash x क्या है। देखिए ये जो टर्म आपके पास भरा हुआ है ना, ये पूरा का पूरा क्या कहलाएगा आपका, इसी को आप जो बोलेंगे, इसी को आप एफ डैश एक्स बोलेंगे, ठीक है ना, इसी को आप एफ एक्स बोलेंगे, सॉरी इसी को आप क्या बोलेंगे, एफ एक्स बोलेंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं इस पर बेस कुछ क्वेश्चन। चलिए ओके, तो सबसे पहले मैं क्वेश्चन लेता हूं, आपके एग्जाम में एनवीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। ये देखिए क्वेश्चन क्या है, d x upon under root of under root of a seven x seven minus six x minus x का स्क्वायर, ठीक है, seven minus six x minus x का स्क्वायर। तो आइडेंटिफाई कर लीजिए यहाँ पर ए कितना है, यहाँ पर ए है वन, ए कितना है वन, तो माइनस ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे माइनस ऑफ वन, ठीक है ना, माइनस ए कितना हो जाएगा माइनस वन। आप चाहें तो इसको लिख लें d x upon under root minus x square और माइनस का सिक्स एक्स और प्लस का कितना है सेवन। तो ये हो चुका है आपके पास। अब सबसे पहला काम है आपको d निकालना है। ओके, तो d इक्वल टू जानते हैं अपना b square minus four a c होता है, तो d equal to b square minus four a c, तो b का स्क्वायर कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स और माइनस फोर इंटू, देखिए यहाँ पे, यहाँ पे जो खुद का a है ये माइनस ए तो हमने अपने लिए माना ना, है ना, a इनका खुद का कितना चलेगा माइनस वन इंटू सी कितना चलेगा सेवन। ओके, तो thirty six plus twenty eight twenty eight कितना हो गया? सिक्सटी फोर हो गया है, ओके? कितना हो चुका है? सिक्सटी फोर तो आ, अब यहाँ पर देखिए, अब आपको जो है वैल्यू पुट करनी है यहाँ पे। आपको यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है तो किस तरीके से वैल्यू पुट करेंगे, जो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था, याद करिए। फॉर्मूला क्या था? F dash x f dash x is equals to one upon a okay sine inverse क्या था अंदर? साइन इनवर्स माइनस का f dash x upon under root of d ठीक है ना? यही फॉर्मूला था, देख लीजिए एक बार आप लोग। हाँ एग्जैक्टली यही फॉर्मूला है। So one upon a sine inverse f dash x upon under root d so कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, यहाँ पे ए की वैल्यू कितनी आई है? वन है तो यहाँ पर ए की वैल्यू वन रख दीजिए। ओके यहाँ पर ए की वैल्यू वन नेचुरली जो आपका इसका कोफिशिएंट आपके पास में है ओके ये <clears throat> यहाँ पर ए की वैल्यू आप क्या रख देंगे? वन रख देंगे। इक्वल टू इसके आगे कितना हो जाएगा? Sine inverse sine inverse minus का एफ़ डैश एक्स तो माइनस लगा करके एफ़ डैश एक्स इसको डिफरेंशिएट करिए। देखिए इसको डिफरेंशिएट करेंगे आपके पास तो कितना आएगा? माइनस सिक्स और माइनस का two x okay minus six minus का टू एक्स तो इसको हम डिफरेंशिएट कर लेते हैं तो ये कितना आ गया? माइनस के सिक्स और माइनस का two x upon d d मतलब under root of sixty four तो चलिए इसको सॉल्व कर दीजिए तो क्या हो गया ये? One upon a one upon a तो इसको हम क्या लिखेंगे देखिए, one upon a means one ही रहेगा, साइन इनवर्स, ठीक है ना, माइनस माइनस कितना हो गया, six plus two x, six plus two x upon में कितना हो जाएगा, एट। तो यही इसका आंसर है, okay, sine inverse six plus two x upon eight. आप चाहें तो यहाँ से कुछ कॉमन लेकर के भी काट सकते हैं, ओके, टू कॉमन लेकर के काट देगा तो जो आंसर आएगा वो भी सही माना जाएगा, ओके। तो यदि एक लाइन में इसको काट देता हूँ तो यहीं पर चलो लिख देता हूँ साइन इनवर्स, ओके, तो कितना बन जाएगा, टू कट जाएगा, तो टू एक्स से टू निकल गया तो x plus three by four, yes, तो यही इसका आंसर आएगा sine inverse x plus three by four, done. Okay, तो एक बार फिर से ट्रिक को लास्ट में रिकॉल कर लेते हैं। तो क्या थी ट्रिक कि अगर आपके पास कोई INTEGRATION है d x upon under root of minus a x square plus b x plus c, जिसमें एक्स का कोफिशिएंट निगेटिव हुआ करता है, ओके, और तो और यहाँ पर डी की जो वैल्यू है ग्रेटर देन क्या है, जीरो है, डी की वैल्यू ग्रेटर देन जीरो है, तो आप क्या करेंगे यहाँ पर इसका INTEGRATION कितना होगा, देखिए इस प्रकार का INTEGRATION कितना होगा। सबसे पहले इसका INTEGRATION निकले के लिए आप ये समझिए कि इसको माइनस ऑफ ए आपने लिखा है, ओके, तो ए को खुद में आप क्या देखेंगे, निगेटिव के साथ वाला देखेंगे, तो इसका INTEGRATION होगा f dash x equals to, ओ भाई INTEGRATION को एफ डैश एक्स नहीं लिखा जाता है, तो इसका जो INTEGRATION होगा integral I is equals to क्या होगा, इसका integral I is equals to होगा one upon a, one upon a sine inverse, ठीक है ना, यहाँ पे क्या आता है, यहाँ पे आता है अंडर रूट डी, और यहाँ पे क्या आएगा minus of f dash x, ठीक है ना, तो negative of f dash x, तो ये इसको अच्छे से याद कर लीजिए, यही इसका INTEGRATION बनेगा, डन।